प्रदेश की 28 सीटों पर हो रहे उपचुनाव में धार जिले की बदनावर विधानसभा सीट दोनों ही दलों के लिए प्रतिष्ठा का सवाल बनी हुई है। बदनावर विधानसभा क्षेत्र के मतदान केंद्रों में सुबह से ही मतदाताओं की लंबी लंबी कतारें लगी हुई है। चुनाव आयोग के हिसाब से सरकार व जिला प्रशासन द्वारा जारी कोविड गाइडलाइन के अनुसार मतदान केंद्रों पर 2 गज की दूरी के लिए गोले बनाए गए हैं।
संक्रमण काल के दौरान पहली बार मतदाताओं के मतदान प्रांगण पहुंचते ही आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा थर्मल स्क्रीनिंग कर तापमान चेक किया गया। वहीं मशीन से हाथ धुलवाकर प्रत्येक मतदाता को मास्क और ग्लव्स का वितरण भी किया गया। संक्रमण काल में पहली बार क्षेत्र के मतदाता ईवीएम मशीन से मतदान कर अपना विधायक चुनेंगे। वहीं दिव्यांग और वरिष्ठ मतदाताओं के लिए केंद्र पर व्हील चेयर के साथ ट्राइसिकल की व्यवस्था भी की गई। भाजपा प्रत्याशी राजवर्धन सिंह दत्तीगांव ने भैंसोला में तो कांग्रेस प्रत्याशी कमल सिंह पटेल ने कानवन में अपना अपना वोट डाला। बदनावर विधानसभा में अनेक स्थानों पर मतदान केंद्रों को आदर्श मतदान केंद्र बनाया गया, जहां गुलाबी रंग के गुब्बारों को पर्दों पर सजाकर सेल्फी पॉइंट बनाया गया। वहीं केंद्र को आकर्षक बनाने के लिए लाल कारपेट के साथ मतदाताओं का पुष्प वर्षा कर स्वागत किया गया। वहीं आसपास के इलाकों में मतदाताओं को जागरूकता के लिए जगह जगह स्लोगन्स भी लिखवाए गए।
कुल हमारे 32 सेक्टर हैं, सेक्टर मजिस्ट्रेट और 8 सेक्टर अफसर साथ में हैं और उनके साथ पुलिस मोबाइल भी है। पिछले 3 दिन से लगातार वो लोग भ्रमण कर रहे हैं। इस दौरान किसी भी पोलिंग पार्टी को कोई दिक्कत आती है तो उस पर भी वो उनको मार्गदर्शन भी दे रहे हैं। उनके साथ हमारे मास्टर ट्रेनर्स भी हैं। अभी तक जिले में कहीं कोई समस्या नहीं आई है। मॉक पोल के दौरान कुछ मशीनों में बहुत कम 2-3 वीवीपैट, एक CU, एक BU, इसमें अभी केवल परिवर्तन हुआ है और बाकी सभी जगह पे शांतिपूर्ण तरीके से मतदान शुरू हो गया है।
वहीं उपचुनाव को लेकर मतदान केंद्र पर पुलिस की पुख्ता व्यवस्था देखी गई। बदनावर विधानसभा में 1000 से अधिक पुलिसकर्मियों का अतिरिक्त बल लगाया गया। वहीं जिला कलेक्टर और एसपी ने मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया और निष्पक्ष और शांतिपूर्ण मतदान के लिए सुरक्षा का पल पल जायजा भी लिया।
करीब 1000 से अधिक का एक्स्ट्रा फोर्स बदनावर विधानसभा में लगाया गया है और जिसमें सेक्टर मोबाइल्स हैं, जोनल मोबाइल्स हैं, सब जोनल मोबाइल्स हैं, हमारे डीएसपी, एडिशनल एसपी रैंक के, टीआई रैंक के अधिकारी सभी इन मोबाइल्स में लगे हैं और इंश्योर किया जा रहा है कि सभी क्रिटिकल बूथ और अन्य सभी बूथ्स पे एडिक्वेट पुलिस डिप्लॉयमेंट हो। और हमारा प्रयास है और हमें आशा है कि पूरा जो इलेक्शन है वो शांतिपूर्वक रहेगा।
दोनों ही दलों के नेताओं और प्रत्याशियों ने जीत के दावे जरूर किए, लेकिन ये तो आने वाली 10 तारीख को ही पता चलेगा कि जनता का समर्थन किसे मिलेगा। तब तक दोनों ही राजनीतिक दलों के प्रत्याशियों के भाग्य ईवीएम में बंद रहेंगे।
मध्य प्रदेश की 28 विधानसभा सीटों पर हो रहे उपचुनाव के लिए मतदान जारी है। पूरे प्रदेश में दोनों ही दलों ने इन सीटों पर अपनी पूरी ताकत झोंक दी। एक ओर जहां कांग्रेस पार्टी को छोड़ भाजपा में आए पूर्व विधायकों का भविष्य दांव पर लगा हुआ है, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस पार्टी के लिए भी यह चुनाव अपनी प्रतिष्ठा का सवाल बना हुआ है। धार जिले की बदनावर विधानसभा सीट से दोनों ही दलों में कांटे की टक्कर है। दोनों ही दल अपने अपने प्रत्याशियों के जीत के दावे कर रहे हैं, लेकिन मतदाता मौन है। यह तो आने वाला समय ही बताएगा कि कौन प्रत्याशी विजयी रहेगा। ACN Bharat के लिए धार से प्रवीण उज्जैनकर की रिपोर्ट।